नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जून 2024 में शनि जयंती कब है, इस बारे में बताने जा रही हूँ। इस वीडियो में हम जानेंगे शनि जयंती, पूजा विधि, शुभ मुहूर्त एवं दान पुण्य करने का सही समय। और इस वीडियो में हम शनि जयंती की कथा के बारे में भी बात करने वाले हैं। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। shanidev को न्यायाधिपति कहा जाता है। इनकी सवारी गिद्ध है। shanidev मकर और कुंभ राशि के स्वामी हैं। इनकी चाल बहुत धीमी है। shanidev ढाई साल बाद अपनी राशि बदलते हैं। 19 वर्षों तक इनकी महादशा रहती है। हिंदू पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या को शनि जयंती मनाई जाती है। इसे shaniamavasya भी कहते हैं। कहा जाता है कि इस दिन ही shanidev का जन्म हुआ था। shanidev भगवान सूर्य तथा छाया के पुत्र है। सूर्य के अन्य पुत्रों की अपेक्षा shani विपरीत स्वभाव के हैं। shani पूजा विधि। शनि जयंती के दिन सबसे पहले सुबह उठकर नित्य कर्म और स्नान आदि से निवृत्त हो, उसके बाद पूजा करें। अगर आप व्रत करना चाहते हैं तो व्रत का संकल्प लें। shanidev की मूर्ति पर तेल, फूल, माला आदि चढ़ाएं। shanidev पर काली उड़द और तिल चढ़ाना शुभ होता है। अतः shanidev जी की मूर्ति पर सरसों का तेल, काले उड़द तथा काले तिल चढ़ाएं। अब फूल माला तथा प्रसाद अर्पित करें। इसके बाद दीपक जलाएं और शनि चालीसा का पाठ करें। इस दिन किसी निर्धन व्यक्ति को खाना खिलाएं। इसके अलावा दान पुण्य करना चाहिए। कई लोग shanidev को दुख और परेशानियों का देवता मानते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। shanidev व्यक्ति के कर्मों के हिसाब से फल देते हैं। भगवान shanidev की जन्मकथा स्कंद पुराण के काशीखंड में बताया गया है कि shanidev के पिता सूर्य और माता का नाम छाया है। माता छाया को संवर्णा के भी नाम से जाना जाता है। वहीं एक अन्य कथा के अनुसार shanidev का जन्म आर्षि कश्यप के अभिभावकत्व यज्ञ से हुआ माना जाता है। पौराणिक कथा के अनुसार राजा दक्ष की पुत्री संझा का विवाह सूर्य देवता के साथ हुआ। संझा सूर्यदेव के तेज से परेशान रहती थीं। दिन बीतते गए और संझा ने मनु, यमराज और यमुना नामक तीन संतानों को जन्म दिया। सूर्यदेव का तेज संझा ज्यादा दिनों तक सह नहीं पाई, लेकिन बच्चों के पालन के लिए उन्होंने अपने तप से अपनी छाया को सूर्यदेव के पास छोड़कर चली गईं। संझा की प्रतिरूप होने की वजह से इनका नाम छाया हुआ। संझा ने छाया को सूर्यदेव के बच्चों की जिम्मेदारी सौंपते हुए कहा कि यह राज मेरे और तुम्हारे बीच ही रहना चाहिए। संझा पिता के घर पहुंची तो उन्हें वहां शरण नहीं मिली। संझा वन में जाकर घोड़ी का रूप धारण करके तपस्या में लीन हो गईं। उधर सूर्यदेव को भनक भी नहीं हुआ कि उनके साथ रहने वाली संझा नहीं, संवर्णा है। संवर्णा ने बखूबी से नारी धर्म का पालन किया।
छाया रूप होने के कारण उन्हें सूर्यदेव के तेज से कोई परेशानी भी नहीं हो रही थी। सूर्यदेव और संवर्णा के मिलन से मनु, shanidev और भद्रा तीन संतानों ने जन्म लिया। जब shanidev छाया के गर्भ में थे, तब छाया ने भगवान शिव की कठोर तपस्या की। तपस्या के दौरान भूख प्यास, धूप गर्मी सहने का प्रभाव छाया के गर्भ में पल रही संतान पर भी पड़ा। इसकी वजह से shanidev का रंग काला है। जन्म के समय shanidev के रंग को देखकर सूर्यदेव ने पत्नी छाया पर संदेह करते हुए उन्हें अपमानित किया। मां के तप की शक्ति shanidev को गर्भ में प्राप्त हो गई। उन्होंने क्रोधित होकर अपने पिता सूर्यदेव को देखा तो उनकी शक्ति से काले पड़ गए और उनको कुष्ठ रोग हो गया। घबराकर सूर्यदेव भगवान शिव की शरण में पहुंचे। शिव ने सूर्यदेव को उनकी गलती का बोध करवाया। सूर्यदेव ने पश्चाताप में क्षमा मांगी, फिर से उन्हें अपना असली रूप वापस मिला। इस घटनाक्रम की वजह से पिता और पुत्र का संबंध हमेशा के लिए खराब हो गया। शनि जयंती का महत्व। शनि जयंती या shaniamavasya के दिन shanidev की पूजा करने से लोगों की कुंडली के शनि दोष, ढैया, साढ़े साती आदि के अशुभ प्रभावों से मुक्ति मिलती है। जो लोग शनि की ढैया या साढ़े साती से पीड़ित होते हैं, उनको आज के दिन पूजा से राहत मिलती है। shanidev को कर्म फलदाता कहा जाता है। वे लोगों को उनके कर्मों के अनुसार फल देने के लिए जाने जाते हैं। बोलो शनि महाराज की जय। दोस्तों, कमेंट करके बताओ कि आपको यह जानकारी कैसी लगी। यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को अपने फैमिली ग्रुप में शेयर कर दें, जिससे वह भी shani jayanti की कथा एवं पूजा विधि के बारे में जान सके। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।